Hello friends, welcome to education with Priya. तो फ्रेंड्स, ये वीडियो उनके लिए जिनके एग्जाम चल रहे हैं या फिर जिनके एग्जाम होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और अगर अभी तक आपने आपके अपने चैनल एजुकेशन विद प्रिया को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम क्या है? तो मोहनजोदड़ो का जो स्थानीय नाम है वो मृतकों का टीला है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को कितने अध्याय में विभाजित किया गया है? तो जो भारतीय संविधान है उसको 22 अध्याय में विभाजित किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? तो सौर मंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह बुध ग्रह है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, बाराबाती स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो बाराबाती स्टेडियम कटक में स्थित है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन थी? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली महिला आशापूर्णा देवी थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, the kingdom of God is within you पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो the kingdom of God is within you पुस्तक के लेखक जॉन किट्स हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, तराइन के द्वितीय युद्ध में किसको पराजित किया गया था? तो तराइन के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज को पराजित किया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का जो संरक्षक है वो न्यायपालिका होती है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? तो जो प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक है उसके लेखक बी एस मिन्हास हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान कौन सा है? तो भारत का सर्वोच्च सैनिक सम्मान परमवीर चक्र है।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा महाद्वीप है वो एशिया महाद्वीप है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? तो साइरस एस पूनावाला को 2021 राष्ट्रीय लोकमान्य तिलक से सम्मानित किया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सुबोध कुमार जायसवाल किसके निदेशक हैं? तो सुबोध कुमार जायसवाल सीबीआई के निदेशक हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना सर्वप्रथम किसने की थी? तो भारत में राष्ट्रीय आय की सर्वप्रथम गणना दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ सड़सठ अठारह सौ अड़सठ में की थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, इंटरनेशनल ऑटोमेटिक एनर्जी एजेंसी की स्थापना कब हुई थी? तो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की जो स्थापना हुई थी वो 29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को हुई थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, मदर टेरेसा को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया? तो मदर टेरेसा को भारत रत्न से 1980 में सम्मानित किया गया था और भारत रत्न की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ चौवन को हुई थी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे दिया गया है? तो पचपनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो मलयालम कवि अक्कितम को दिया गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, टेहरी जल विद्युत परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो टेहरी जल विद्युत परियोजना उत्तराखंड राज्य में स्थित है और भागीरथी नदी पर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, राइबोसोम किसका संश्लेषण करता है? तो जो राइबोसोम होता है वो प्रोटीन का संश्लेषण करता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, परमाणु संरचना का मॉडल किसने विकसित किया था? बोहर तथा रदरफोर्ड ने विकसित किया था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, दूध का दही के रूप में जमने का कारण क्या है? तो दूध का दही के रूप में जमने का कारण लैक्टोबैसिलस है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, खिलाड़ियों हेतु भारत में सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो खिलाड़ियों हेतु भारत में जो सर्वोच्च खेल पुरस्कार है वो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किसे दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है?
तो दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कोयम्बटूर को कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, हमने जीके की टॉप 25 क्वेश्चन को कंप्लीट किया है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। All the best.